उत्तर प्रदेश में नगर निगम के चुनाव का बिगुल बज चुका है। किसी भी दिन चुनाव आयोग की तरफ से तारीख का ऐलान किया जा सकता है। मेयर, चेयरमैन, पार्षद और सभासद का चुनाव लड़ने के इच्छुक हर पार्टी के उम्मीदवारों ने टिकट हासिल करने के लिए जोर लगाना शुरू कर दिया है। bahujansamajparty की बात करें तो Ghaziabad में 20 से अधिक सीटों पर 10 से अधिक उम्मीदवारों ने दावा किया है। वहीं कुछ सीटों से 6 लोगों ने और कुछ सीटों पर 3 लोगों ने दावा किया है। मेयर की सीट के लिए 6 उम्मीदवारों ने अपना दावा पेश किया है। फिलहाल अभी टिकट को लेकर कोई फैसला नहीं हुआ है। BSP में एक सीट पर है 10 से अधिक दावेदार, बन रहे हैं बगावत के आसार। पार्टी पदाधिकारियों की माने तो टिकट पुराने समर्पित कार्यकर्ता और जीत हासिल करने वाले उम्मीदवारों को दिया जाएगा। साथ ही सर्व समाज के लोगों को टिकट मिलेगा। Ghaziabad bahujansamajparty के जिलाध्यक्ष वीरेंद्र जाटव ने बताया कि मेयर व चेयरमैन पद के टिकट का फैसला bahujansamajparty की सुप्रीमो मायावती करेगी। पार्षद और सभासद के टिकट के फैसले के लिए एक समिति बनी है। ये समिति ही स्क्रीनिंग करके फैसला करेगी। इस मसले को लेकर मेरठ में एक मीटिंग भी होगी। bahujansamajparty के जिलाध्यक्ष ने बताया कि पार्टी ने 2017 के चुनाव में 13 सीटों पर जीत हासिल की थी। इस बार जीती हुई सीटों की संख्या बढ़ेगी, इसलिए कैडर स्तर को काफी मजबूत किया गया है। बूथ लेवल पर भी टीम को लगाया गया है, जिससे अधिक से अधिक वोटरों को वोटिंग सेंटर तक पहुंचाया जा सके। पिछले दिनों लखनऊ में bahujansamajparty की अध्यक्ष मायावती की मीटिंग में यह निर्देश दिया गया था कि 14 अप्रैल तक सभी सीटों पर टिकट फाइनल कर दिए जाए। इसके बाद इसकी सूची जारी करने की प्रक्रिया को शुरू किया जाए। इस मीटिंग में प्रदेश के सभी मंडल कोऑर्डिनेटर और जिलाध्यक्ष शामिल हुए थे।